नमस्कार साथियों, Nirmana classes Ayodhya में आपका हार्दिक स्वागत है। आज contract Act, संविदा अधिनियम का, संविदा अधिनियम भी कह सकते हैं, संविदा विधि भी कह सकते हैं, एक बहुत इंपॉर्टेंट नियम की हम लोग चर्चा करेंगे। लगातार प्रीलिम्स, मेंस, हर जगह पर प्रश्न आता है। तो ये कौन सा टॉपिक है, जरा हम देखते हैं। टॉपिक है आपका प्रतिफल संसर्ग का सिद्धांत। प्रतिफल संसर्ग का सिद्धांत लगातार पूछा जाने वाला प्रश्न है आपका। प्रतिफल संसर्ग का सिद्धांत, privity of consideration, privity of consideration, ठीक है, प्रतिफल संसर्ग का सिद्धांत, Privity of Consideration. अब ये क्या है, देखिए पूरा टॉपिक तो आपका प्रतिफल है, लेकिन ये इंडिविजुअल टॉपिक भी आता है, ठीक। तो प्रतिफल संसर्ग के सिद्धांत को समझने के लिए इसके बाद नेक्स्ट टॉपिक आपका सम, इसी से जुड़ा हुआ संविदा संसर्ग का सिद्धांत है। तो अगर ये समझ में आ रहा है तो संविदा संसर्ग का सिद्धांत आसानी से आपको समझ में आ जाएगा। <clears throat> यहाँ मेन मुद्दा ये है, प्रतिफल इंडिविजुअल टॉपिक के रूप में आप पढ़ते हैं, तमाम बातें पढ़ते हैं, सारी तरीके से समझते हैं। उसी प्रतिफल वाले टॉपिक का एक ये विशेष टॉपिक है और ये विशेष टॉपिक पढ़ना पड़ता है इंग्लिश law की वजह से। तो प्रतिफल के बारे में, ठीक है, यानी कि अगर कहा जाए इस प्रतिफल के बारे में अंग्रेजी विधि क्या कहती है, इंग्लिश law क्या कहती है, यह बात आपको पहले जानना पड़ेगा। यानी कि इस सिद्धांत की चर्चा इस इंग्लिश विधि के नियम के कारण हो रही है, क्योंकि भारत का जो संविदा अधिनियम है यह भी अंग्रेजों द्वारा ही बनाया गया है, आपको बहुत अच्छे से पता है। तो अंग्रेजी विधि क्या कहती है और भारतीय संविदा अधिनियम क्या कहता है, इसी का जो तुलनात्मक एक व्यू है वहीं से आपको प्रतिफल संसर्ग का सिद्धांत मिलता है। अंग्रेजी विधि कहती है कि जो प्रतिफल होगा, ठीक है, ये कौन दे सकता है, ठीक है, प्रतिफल कौन दे सकता है। अंग्रेजी विधि क्या कहती है और भारतीय विधि क्या कहती है, इसी से संबंधित है, ठीक। तो उत्तर है, अंग्रेजी विधि का उत्तर है सिर्फ वचन ग्रहीता, ठीक है, दे सकता है, सिर्फ और सिर्फ वचन ग्रहीता दे सकता है, ठीक है। ये अंग्रेजी विधि कहती है। अंग्रेजी विधि कहती है कि प्रतिफल वचन ग्रहीता और केवल वचन ग्रहीता द्वारा ही दिया जाना चाहिए। यदि प्रतिफल किसी अन्य व्यक्ति ने दिया है तो वचन ग्रहीता प्रतिफल में संसर्ग नहीं होगा, इसलिए संविदा को लागू नहीं करा सकता है। ये तो अंग्रेजी विधि हो गई। यहाँ संसर्ग नहीं हुआ, ठीक है। ये क्या है? यही चीज संसर्ग नहीं होता है, यानी कि ये जो प्रतिफल संसर्ग का सिद्धांत है ये भारत की विधि में मिलेगा। और भारत की विधि में जब हम धारा दो घा पढ़ेंगे, ठीक है, धारा दो घा पढ़ेंगे, Indian contract Act की सेक्शन टू डी पढ़ेंगे, ठीक है, तो उसमें आपको मिलेगा, ठीक, Contract Act का सेक्शन टू डी दो घा जब हम पढ़ेंगे तब हमें क्या मिलेगा? हमें मिलेगा वचन ग्रहीता या अन्य, ठीक है, या अन्य, अन्य भी प्रतिफल दे सकता है, ठीक है। यही अन्य द्वारा प्रतिफल दिया जाना ही, ठीक, ये जो अन्य प्रतिफल देगा तो इसी को कहते हैं संसर्ग हो गया, ठीक है। केवल वचन ग्रहीता था तो सिर्फ वचन ग्रहीता को ही वाद लाने का अधिकार था। वचन ग्रहीता और अन्य भी, अन्य के द्वारा दिए गए प्रतिफल भी यदि मान्य हैं तो फिर संसर्ग हो गया, ठीक है। अब इकलौता वचन ग्रहीता ही वाद नहीं ला सकता है, बल्कि अन्य भी वाद ला सकता है। यही है प्रतिफल संसर्ग का सिद्धांत। अब बात आई कि इससे संबंधित दो वाद हैं, चिनैया वर्सेज रमैया अठारह सौ बयासी का वाद, दो वाद हैं, चिनैया वर्सेज रमैया अठारह सौ बयासी का वाद, ठीक है, और दूसरा है डटन वर्सेस पूल अठारह सौ तिरासी का वाद, ठीक है। डटन वर्सेस पूल आपका अठारह सौ तिरासी का वाद है, ठीक। तो यह दो वाद आपको ध्यान रखने हैं, ठीक है, यह दो वाद आपको ध्यान रखने हैं, अन्यथा गलती हो सकती है। सॉरी, डटन वर्सेस पूल जो आपका है, ठीक है, ये सोलह सौ सतहत्तर का है, अठारह सौ तिरासी आ गया, सोलह सौ सतहत्तर का वाद है, ठीक। अब दोनों में बात क्या हुई, ठीक है, डटन वर्सेस पूल पहले आया जिसमें सर्वप्रथम चर्चा की गई प्रतिफल संसर्ग के सिद्धांत की, यानी ये टॉपिक लिख के नहीं चर्चा की गई, जो सिद्धांत को मान्यता दी गई वो, और फिर चिनैया वर्सेज रमैया में भी उसे माना गया। ग्राउंड्स थोड़ा सा अलग-अलग हैं, ठीक है। चिनैया वर्सेज रमैया में क्या था, ठीक है, वृद्ध स्त्री, इसने दान पत्र द्वारा, ठीक है, अपनी पुत्री को अपनी सारी संपत्ति दान दे दी, प्लस एक और इसने वचन पत्र तैयार कराया, वचन पत्र की बदले में वृद्धा की बहन को कुछ रुपए प्रतिमाह देगी। ठीक है, ध्यान से समझिएगा। एक वृद्ध स्त्री थी, उसके पास जो संपत्ति थी उसने अपनी संपत्ति को अपनी पुत्री को दान दे दिया, इस शर्त के साथ, इस वचन के साथ, ठीक है, कि बदले में उस वृद्धा की एक और बहन थी, यानी कि उस पुत्री की मौसी थी, जिसको कुछ रुपए उसे हर महीने देना है ताकि उसका खर्चा चलता रहे। ठीक। डटन वर्सेस पूल में क्या रहा, अभी बात अधूरी है, ठीक है। डटन वर्सेस पूल में क्या रहा, ठीक है, इसमें भी कुछ ऐसा ही चर्चा रहा, ठीक है, इसमें भी कुछ ऐसी ही चर्चा रही कि एक व्यक्ति किसी को अपनी प्रॉपर्टी देता है और शर्त रखता है कि भाई हमारी प्रॉपर्टी पूरी ले लीजिए, लेकिन हम अपने से भला व्यक्ति का भरण पोषण कर रहे हैं, निराश्रित हैं, तो आप भी संपत्ति तो दे दे रहे हैं, लेकिन उस व्यक्ति को आप भरण पोषण देते रहिएगा ताकि वो भी अपना जीवन यापन कर सके। लेकिन दोनों जगहों पर इनकार कर दिया गया। जिसने संपत्ति पाई उसने ये जो अमाउंट था कुछ रुपए प्रतिमाह देने का, इसे नहीं दिया गया, इसमें असफल हो गए और वाद लाया गया। ठीक, तो डटन वर्सेस पूल में भी वाद लाया गया, चिन्नैया वर्सेस रमैया में भी लाया गया। तो ये जो वाद लाया गया, ठीक है, इन दोनों वादों में, इन दोनों मामलों में जो वाद लाया गया ये लाभार्थी द्वारा, यानी कि वृद्धा की बहन द्वारा वाद लाया गया। सिमिलर फैक्ट है, इसलिए इसके फैक्ट की चर्चा हम नहीं कर रहे हैं। वृद्ध स्त्री और पुत्री के बीच संविदा हुई है और लाभ किसी अन्य व्यक्ति को, अन्य वृद्धा को दिया जा रहा है। वृद्ध स्त्री हो सकता है मर गई रही हो, तो वाद लाने का अधिकार जो सामान्य नियम होता है वो संविदा के पक्षकारों को होता है। वाद लाने का अधिकार संविदा के पक्षकारों को होता है। तो यहाँ पक्षकार यह वृद्ध स्त्री है जिसने दान किया है और उसकी पुत्री है जिसको कुछ रुपए प्रतिमाह मिलना है, वह पक्षकार नहीं है। लेकिन वाद किसने लाया? ये जो थर्ड पर्सन वृद्धा की बहन है जिसको लाभ मिलना था कुछ, वाद वो लेकर के आती है। तो यहाँ पर एक बचाव प्रस्तुत किया जाता है। ठीक है, क्या बचाव? कि जो ये वादी है, वृद्धा की बहन है, इसने इस संविदा में कोई प्रतिफल नहीं दिया है, इसलिए हम वचन मानने को या संविदा को प्रवर्तित करने को बाध्य नहीं मानते हैं। जो प्रतिफल दिया है वो वृद्ध स्त्री ने दिया है, इसने नहीं दिया है, इसलिए हम संविदा का पालन करने को बाध्य नहीं हैं। अब बात तो भाई सही है कि जब आप पक्षकार नहीं हैं तो आपने, ठीक, अब बात आई निर्णय जो हुआ और निर्णय के आधार क्या रहे। ठीक, तो पहले अब डटन वर्सेज पूल की चर्चा। डटन वर्सेज पूल में यह माना गया <clears throat> कि अगर वचन के कारण वचन ग्रहीता को, ठीक है, कुछ हानि होती है तो ये हानि भी प्रतिफल के समान है। ठीक है, यानी अन्य द्वारा दिया गया, अन्य को जो पैसा मिलना था यह प्रतिफल के समान है, इसलिए उसे भी वाद लाने का अधिकार होगा। लेकिन चिन्नैया वर्सेज रमैया में जो ग्राउंड कहा गया वो बहुत अच्छे से कहा गया। क्या कहा गया कि <clears throat> दान पत्र और प्रतिवादी का वचन एक ही समय में लिया गया, इसलिए एक ही संविदा मानना चाहिए। और, और उस वचन का यह हिस्सा, ये जो वचन दिया गया है कि वृद्धा की बहन को कुछ रुपए प्रतिमाह दिया जाएगा, यह एक वृद्धा को, ठीक है, एक प्रतिफल कंसीडर किया गया, लाभार्थी का प्रतिफल कंसीडर किया गया और उसे इस वृद्धा की बहन को पर मंथ जो भी रुपए फिक्स थे देने का आदेश दिया गया, संविदा का प्रवर्तन कराया गया। तो यहाँ पर देखिए, बात तो यह है कि यहाँ कहा गया कि एक व्यक्ति से प्रतिफल लेकर किसी अन्य को वचन दिया जा सकता है और ऐसा वचन पत्र बनाकर किया जा सकता है। तो यहाँ वचन पत्र बना करके किया गया था। अमेरिकी विचारधारा में भी यही सिद्धांत मान्य है, ठीक है। इंग्लिश विचारधारा का तो यह कॉमन सिद्धांत है, लेकिन अमेरिकी विचारधारा में भी थर्ड पर्सन की वैल्यू मानी जाती है वाद लाने के लिए। भारत की विचारधारा में भी प्रतिफल संसर्ग के सिद्धांत को स्वीकार किया गया है। धारा दो डी स्पष्ट कहता है कि प्रतिग्रहीता या अन्य कोई भी प्रतिफल दे सकता है, इसलिए जो अन्य प्रतिफल में हिस्सेदार है उसे भी वाद लाने का अधिकार होगा, यानी वो भी प्रतिफल का संसर्गी होने के नाते कॉन्ट्रैक्ट का भी संसर्गी माना जाएगा, इसलिए वाद लाने का उसे अधिकार होगा। यानी कि मेन चैलेंज जो यह है, ये वो ये है कि क्या वाद लाने का अधिकार होगा या नहीं, संसर्ग होगा या नहीं, ये है। रुपया दें कि ना दें तो बाद की बात। जो बचाव लिया गया कि ये वाद लाने के ही अधिकारिणी नहीं है, तो वहीं से ही वाद लाने का अधिकार है। ये संसर्ग आपको कौन सा अधिकार देता है? तीसरे व्यक्ति को वाद लाने का अधिकार देता है, ठीक है। मतलब सीधा किताब से पढ़ेंगे तो बात नहीं काम चलेगा। आप प्रश्नों के नेचर को देखिए, प्रश्नों को देखिए तो आपको समझ में आएगा कि इंडिविजुअल संसर्ग शब्द भी समझना हमें जरूरी है। सिर्फ कुछ केसला पढ़ करके, कुछ बात पढ़ करके ये नहीं जरूरी है कि हम जान लें कि ये ऐसे होता है बस ऐसे लिख दिए, बल्कि प्रतिफल इसके वैल्यूएशन भी जानना, संसर्ग शब्द की प्रिविटी शब्द का क्या वैल्यू है, तो प्राथमिक वैल्यू है थर्ड पर्सन को भी जो संविदा का पक्षकार नहीं है उसे भी वाद लाने का अधिकार होता है और प्रतिफल में संसर्गी बन करके वो उसे यह अधिकार प्राप्त हो जाता है। इतनी बात समझ में आ रही है तो आपको कोई कंफ्यूजन नहीं होगा। सीधे प्रश्न की बात करें तो आपको इंग्लिश लॉ भी लिखना है, सेक्शन टू डी भी लिखना है और टू डी को बताना है कि संसर्ग का सिद्धांत को मान्यता देता है। चिन्नैया वर्सेज रमैया और डटन वर्सेज पुल के बाद को लिखना है कि तीसरा व्यक्ति जो लाभार्थी था उसके लाभ को प्रतिफल माना गया, इसलिए उन्हें वाद लाने के अधिकार को स्वीकार किया गया, वो वाद ला सकते हैं और अपना यह प्रतिफल की राशि प्राप्त कर सकते हैं। इतनी बात है प्रतिफल संसर्ग का सिद्धांत, और मिलती जुलती इसलिए जोड़कर मैंने बताया संविदा संसर्ग का सिद्धांत भी यही है। आशा करता हूँ समझ में आया होगा। समझ में आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।